तो यार आज का वीडियो का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले तुम सबको एक चीज़ बतानी थी कि देखो, जैसा कि मैंने प्रेडिक्ट करा था कि शॉन स्ट्रिकलैंड इमावॉव को बीट कर देंगे एक अपनी डिसीजन विक्ट्री से, और अभी कुछ देर पहले जो ufc का इवेंट हुआ उसमें ऐसा ही हुआ, शॉन स्ट्रिकलैंड ने नासरुद्दीन इमावॉव को हरा दिया है और मेरी प्रेडिक्शन वापस से सही हो गई है। तो देख लो यार, इतनी एक्यूरेट प्रेडिक्शंस वो भी हिंदी में आज के टाइम पे कौन दे रहा है यूट्यूब पे। तो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर से कर देना। अब अपने टॉपिक की बात करते हैं और वो है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसके बारे में तुम सबने मुझसे काफ़ी बार कमेंट सेक्शन में पूछा है कि भाई जॉन जोन्स की अगली फाइट कब होगी। और यही हम एटलीस्ट तीन साल से वेट कर रहे हैं कि भाई जॉन जोन्स कब फाइट करेगा, कब फाइट करेगा। क्योंकि देखो यार, जॉन जोन्स एक ऐसा फाइटर है जो कि आर्ग्यूबली द ufc का बेस्ट फाइटर है। वो जिस डिवीजन में उसने इतने साल राज करा है, लाइट हैवी वेट डिवीजन, वो one of the toughest division हुआ करता था ufc का, और उसमें उसने तेरह टाइटल डिफेंसेस करे। तो भाई सब उसकी फाइट का वेट कर रहे थे। 2020 में उसने लास्ट फाइट करी थी। जॉन जोन्स के फाइट फैंस हैं वो, उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि जॉन जोन्स की फाइट फाइनली अनाउंस हो चुकी है और ये अराउंड 95% श्योर है कि ये Ciryl Gane के साथ फाइट करने वाले हैं 285 ufc 285 में 4 मार्च को। तो देखो यार, इसके दो तुम सोच रहे होगे कि इसमें ये कैसे हो गया अचानक से Ciryl Gane कहाँ से आ गए। तो यार देखो, एक दो दिन पहले से ही मेरे को इसके बारे में मालूम था, लेकिन ये पूरी तरह से श्योर नहीं था। चार्ल्स सनन ने इसके बारे में भी अपडेट करा था, बट मैं देखो कोई भी चीज़ जब तक पूरी ठोस नहीं होती मैं तुम्हें पूरी तरह से बताता नहीं हूँ। तो अब सारी चीज़ें क्लियर हो रखी हैं ऑलमोस्ट, तो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। तो देखो, सबसे पहले चीज़ तो ये है कि जो Francis ngannou का जो मैच होने वाला था उसे अब भूल जाओ। यार देखो, Francis ngannou ने ufc छोड़ दिया है और ये डेना वाइट ने भी अपनी तरफ से कन्फर्म कर दिया है कि उन्होंने सारी कॉन्ट्रैक्ट से वो रिलीज़ कर दिए गए हैं ufc के, वो अब एक फ्री एजेंट है। अब देखो, बहुत सारे लोग इसमें भी होप लगा रहे हैं कि वो फ्री एजेंट है तो दोबारा ufc से साइन कर लेंगे या ये वो, तो इसलिए इसके बारे में भी डेना वाइट ने क्लैरिफिकेशन यही दे दिया कि वो दो साल से ट्राई कर रहे हैं कि Francis ngannou एक नई कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लें, लेकिन दो साल से उन्होंने साइन नहीं कराया, तो अब क्या ही करेंगे वो ufc के साथ दूसरी फाइट साइन। तो देखो यार, Francis ngannou एक पॉइंट ऑफ कैरियर में ऐसा आ गया है ना जहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा लेवरेज होल्ड करता है, वो नंबर वन पे है, सारे फाइटर्स को हरा रखा है, तो वो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा पैसा डिमांड कर रहा है और जो कि वो डिज़र्व भी करता है पैसा डिमांड करना कि भाई वो फाइटर भी एक लेवल का है, उसको देखने के लिए बहुत सारे लोग आते हैं, उसकी स्किल्स भी अनमैचेबल है। जो लास्ट फाइट में उसने Ciryl Gane को हरा दिया।
डेना वाइट और
और ufc इस टाइम पर उसको ऐसा पैसा देने के लिए रेडी है नहीं। दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा अनबन हुई, पिछले एक साल से डिवीजन भी रुका रहा। Francis ngannou सिर्फ एक बार फाइट करता है साल डेढ़ साल में, जिसके कारण हैवीवेट डिवीजन में थोड़ा मतलब इंटरेस्ट फैंस का कम होते जा रहा है कि ऐसे क्यों फाइट हो रही है इतने कम कम, और जो ऊपर के डिवीजन के फाइटर्स हैं वो फाइट ही नहीं कर रहे हैं। तो यार देखो, अब नई जान फूक गई है इस नए हैवीवेट डिवीजन जो इतने साल से काफ़ी सुस्त सुस्त सा लग रहा था, उसमें एक नई जान फूक गई है जॉन जोन्स के आने के कारण, और ये फाइट अनाउंस हो चुकी है। ये 285 में Ciryl Gane और जॉन जोन्स फाइट करने वाले।
और जो
जो Francis ngannou और जॉन जोन्स की जो फाइट थी यार देखो, अब अब तो ऑब्वियसली अब ऑलमोस्ट श्योर हो चुके हैं कि ये फाइट अब दोबारा तो होगी नहीं, कभी इन द फ्यूचर जाके हो सकती है, क्योंकि देखो यार नेवर से नेवर ये एक चीज़ बोली जाती है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन Ciryl Gane से अभी Jon Jones फाइट करने वाले। रही बात Francis ngannou की, तो वो शायद से अब पीएफएल में जाने वाले, क्योंकि देखो यार पीएफएल एक ufc जैसा ही, अगर आप लोगों को पता नहीं है तो पीएफएल भी एक ufc जैसा ही ऑर्गेनाइजेशन है जो एमएमए फाइट्स कराता है। लेकिन देखो वो एक नया ऑर्गेनाइजेशन है तो अभी ज़्यादा पैसे देने के लिए रेडी है, और ufc एक एस्टैब्लिश वो भी है, और ufc एक एस्टैब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन है तो वो उतना ज़्यादा लेवरेज नहीं देना चाहता है फाइटर्स को। और ufc में और डेना वाइट की भी यहाँ पे बहुत सारी गलतियाँ गिनाई जा रही है Francis ngannou को ऐसा छोड़ना, बट चलो वो सारी जो कॉन्ट्रैक्ट की चीज़ें उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, हम एज अ फाइट फैंस बस वही फाइट्स देख सकते हैं जो बनाई जा रही हैं, और Francis ngannou और Jon Jones की फाइट नहीं बनाई गई, और Francis ngannou अब शायद से पीएफएल चले जाएंगे और वो ufc में फाइट भी, भी नहीं करने वाले। Jon Jones के लिए स्टाइलिस्टिकली Ciryl Gane काफ़ी ज़्यादा हार्ड मैचअप होगा as compare to Francis Ngannou, क्योंकि देखो Ciryl Gane को बहुत लोग ऐसा भी बोलते थे कि वो हैवी वेट का मतलब मैं वो एक फेदर वेट की तरह फाइट करता है, हैवी वेट में उसका स्टाइलिस्टिकली मैचअप इतना अच्छा है, और ऐसा ही सेम फाइट करते हैं Jon Jones भी अपने लाइट हैवी वेट में, लेकिन वही देखने की बात होगी क्या वो हैवी वेट में इस फाइट को कर पाएंगे। तो ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग मैचअप है जो कि ufc की तरफ से ऑफर किया गया। हालांकि ये उस लेवल का एक्साइटमेंट नहीं जनरेट कर पाएगा जितना Francis ngannou के मैच में होता, लेकिन फिर भी अब जो मिला है उससे ही काम चलाना पड़ेगा। और अगर तुम्हें लग रहा है कि Francis ngannou चला गया तो अब ना हैवी वेट डिवीजन में उतना तगड़ा कोई फाइटर अब बचा नहीं होगा, तो यार ऐसा नहीं है। देखो अभी एक सबसे राइजिंग कंटेंडर है जिसका नाम तुम सुनोगे और जिसकी लास्ट फाइट तुम देखोगे तो तुम Francis ngannou को भी भूल जाओगे, उसका नाम है सर्गे पावलोविच। उसने ऐसा नॉकआउट करा है टाई टुइवासा का, तुम देख के आओ उसके फाइट्स देख के आना तुम एक बार सर्गे पावलोविच की, तुम्हें समझ में आ जाएगा कि ufc के जो हैवी वेट डिवीजन में ऑलरेडी बहुत सारे किलर्स भरे हुए हैं। एक Francis ngannou चला गया तो हाँ भाई वो बहुत सिग्निफिकेंट लॉस है हम सब के लिए एज अ फाइट फैन, लेकिन देखो सर्गे पावलोविच, कर्टिस ब्लेड्स, ये सब भी बहुत ज़्यादा मतलब नॉकआउट्स की तुम्हें कमी नहीं मिलेगी हैवी वेट डिवीजन में कभी भी। यही सारी चीज़ें थी गाइस जो तो मैंने तुम्हें बता दिया Jon Jones और Francis ngannou की फाइट से रिलेटेड और जो अपडेट्स आई है उनके फाइट अपडेट के बारे में। और अगर तुम्हें ऐसी ही प्रेडिक्शन वाली वीडियोस देखना है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को भी लाइक कर देना है, और तुम लोग लाइक नहीं करते हो वीडियो को।
और अगर।
तुम्हें UFC 283 की प्रेडिक्शन जो कि ग्लोवर टेशेरा और जमाल हिल के बीच की जो प्रेडिक्शन है वो जाननी है तो तुम मेरा ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो, इसमें मैंने पूरा एनालिसिस कर रखा है, तो इस वीडियो को भी देख लेना अगर तुम्हें चाहिए इसका प्रेडिक्शन तो। टिल then मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।